दोस्तो हमारे मुआशने में नासूर बढ़ते ही जा रहे हैं आईए पहले आपको एक वीडियो दिखाते हैं वीडियो आपने देखी जिसमें एक शक्स एक खातून एक लड़की को हिरासा कर रहा है उसके साल जबर्दस्ती करने की कोशिश कर रहा है ये कोई और नहीं वीडियो शेखुपूरा की है ये जिसमें ये जो शक्स है जो एक खातून को हिरासा कर रहा है जबर्दस्ती कर रहा है ये एक सकूल का मालक सगीर असद नामी शक्स है जी हाँ शेखुपूरा में एक प्रिवेट सकूल का मालक सगीर असद नाम का ये दरिंदा जो के पाकिस्तान तहरीक इसलाम नामी तन्जीम का चेर्मेन भी है माशरे में जिंसी दरिंदे हर जग अपाया जाते हैं लेकिन आज कल ये तालीमी इदारों में एजुकेशन की आड़ में अपना धंदा चला रहे हैं एजुकेशन डिपार्टमेंट में कुछ ऐसे दरिंदों की तादाद बढ़ती ही जा रही है दश्टर कुछ दिन पहले हमने सरकोदा यूरिस्ट्री भकर कैमपस की एक तालबे इल्म की आपके साथ स्टोरी शेयर की थी जिसमें उसके मैध डिपार्टमेंट के हैड़ ने उसे हिरासा किया उसको गलत मेसेज़ किये और उसको करीब आने की और अपनी नाजायज वाहिशाद पूरी करने की दी जब उसने पूरी ना की तो उसे दो समेस्टर में लगतार फेल करता गया इस कबर पर उस लडगी ने वीडियो बनाई हमने इसकी यूज दी तो बिला आखिर हुकूमत पुलीस हरकत में आई और इस दरिंदे को गिर्फतार कर लिया था अब हम इस वीडियो के बारे में भी आपको यही कहेंगे इस वीडियो को ज़्याद ज़्याद आप शेयर करें ताकि ये दरिंदा जिसका नाम सहीर असद है जो के शेखूपूरा के एक प्राइवेर स्कूल का मालिक है उसको भी जल जल गिर्फतार करके उसे इबरत का प्राइड है एक पर फिर आपको बिताते चलें ये शेखूपूरा की वीडियो है जिसमें स्कूल का मालिक जहीर असद अपनी सिको लीग को जिसी तोर पर हिरासा कर रहा है अपने आफिस के अंदर और उसकी एक साथी टीचर ने जब वीडियो बनाई तो वो उस पर घुसे अपने वो गया 17 सेकंड की वीडियो बन सकी लेकिन 17 सेकंड की वीडियो में भी सब कुछ वाज़ हो जाता है कि उसके इरादे क्या थे वो उस खातून टीचर के साथ जबर्दस्ती करने की कोशिश कर रहा था उसकी साथी टीचर ने टेबल के पीछे बैट के उसकी 17 सेकंड की वीडियो बना ली जब उस मुझरिम सःद को पता चला तो उस ने उस टीचर को भी उससे से टांटा और वीडियो बनाने से मना कि लेकिन साथी टीचर ने उसकी वीडियो बनाई और सोशल मेडिया पर भालार कर दी जिससे ये आप हर जब वा clown हो रही है आप से भी हम उस तारेश करते हैं इसकी नियूज जो हमारी वेबसाइट www.showbizmasket.com पर मुझूद है उसको शेयर करें और हमारी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि इस तरी इन्दे को भी चल्द अफ़ चल्द ग्रफदार करके इसको अंजाम तक पहुचाया जा सके हैं लेकिन इस वक्त लम्हा ओफ्क्रिया ये है कि ऐसे घिनाऊने काम आजकल तालिम की आड़मी किये जा रहे हैं तालिमी एदारों किये जा रहे हैं उनके परफेसर टीचर सुकूल मालकान इस तरह के अफ़राद अपनी साथी टीचर के साथ में और अए सकूल आधा deprived कि है, कोई चंद एक एक्कादूका वाक्यााथ सामने आते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे छुपा लिए जाते हैं, जबर्दस्ती कर दी जाती है, कोई नगो ये वाक्या भी सिफ दूसरी टीचर की वजह से सामने आया, कि उसने सतरह सिक्टिंड के वीडियो बनाई और पोस्ट कर दी, उसके साथी टीचर ने इस तरह के नजाने कितने वाकियात हैं, जो ऐसे ही तालीमी अदारों में हो रहे हैं, जिनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है, कोई वाकिया रिपोर्ट होता है, तो फिर वाइरल होने के बाद कोई एक्शन लिय इसको गिरिफ्तार किया जा सकें, और इस दरिंदे को निशान इबरत बनाया जा सकें, ताकि तालीम जैसे मुकद्स पेशा को ये लोग बरबाद ना कर सकें, तालीम से लोगों का देहान, उनका इतमाद विश्वास ना उठ सकें, इसमें हमारे लिए एहम पहलू ये है, कि कि सिर्फ तालीमी इदारों में ही क्यों हो रहा है, आफिस बगार में बहुत हद तक कंट्रोल कर लिया जाता है, क्योंकि तमाम लोग एक ओफिस के अंदर मुझूद होते हैं, काम कर रहे होते हैं, लेकि तालीमी इदारों में ऐसे कॉलिज इदारों में बहुत से पहलू है कभी स्टूडेंट को उनके माक्सी वज़ा से प्रेशराइज करके ऐसे गहर कानूनी गहर इसलामी गहर शरी और जुराइम पर में मबनी ऐसे खलत काम किये जाते हैं हौशकनशाना बनाया जाता है और कई जगा अपनी साथ कुलीगज को इस तरह रहë हौशकनशाना बनाया जाता है अपने मिलाजमाओं को चिने प्राइवेड स्कूलों vivo में मिलाजिम रखा जाता है उन टीछर्स को तरह उन्तीकर वजह से यहां पर अपनी हवसकन शायनाय बनाया जाता है यह हमारे लिए बहुत सोचने की बात है प्लीज आप कुछ अरा हमारे साथ शेयर की रे कॉमन्ट कीजिए और हमारे वेबसाइट www.showbizbasket.com पर इसकी पूरी न्यूज देखिए और इसे ज्याद से ज्याद झाल